बड़ी खबार इस वक्त दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विन केजरिवाल से जुड़ी हुई है दरसल केजरिवाल ने पहली बार अपनी पार्टी के जगड़े पर अपनी चुपी तोड़ी है केजिवाल ने ट्वीट करके ये कहा है कि पार्टी के जगडे से मैं बेहत दुखी हूँ, आहत हूँ और ये दिल्ली के लोगों के साथ धोका है पहली बार केजिवाल जो आंतरिक कलह चल रही है पार्टी की उस पर बोले हैं ट्वीट करके उन्होंने कहा है कि दिल्ली के भरोसे के साथ धोका हुआ है दरसल आम आदली पार्टी इस वक्त दो खेमें में बढ़ चुकी है आंतरिक जगडे की वजह से आम आदली पार्टी के नेता और दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजिवाल दुखी है मैं सिर्थ दिल्ली के गवर्नेंस पर ध्यान दूँगा ये कहना है अर्विन केजिवाल का ट्वीट करके अर्विन केजिवाल ने ये कहा है कि जो आंतरिक कले है उससे वो बेहत दुखी है जगडे से बे आपको दिखाने तहीं कि अर्विन केजिवाल ने क्या कुछ ट्वीट किया है तो दिखाने तूटने नहीं दूँगा यह tweet करके आम आदनी पार्टी के नेता मुखया और साथी दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजिवल ने कहा है पूरे मामले पर क्या कुछ कहना है कुछ देर पहले नहोंने tweet किया त्वीट में क्या कुछ लिखा वो भी हम आपको दिखाएंगे लेकिन उनका क्या कुछ कहना ही ये सुनिये परशान जी पार्टी के वरिष्ट नेता है सम्मानिश सदस है, फाउंडर मेंबर है लेकिन मुझे लगता है कि उनको इस तरीके की बाते पब्लिक में नहीं करनी चाहिए थी कल नेशनल एक्जेक्टिव की मीटिंग है अगर उनको लगता है कि पार्टी के अंदर ठीक नहीं है, पार्टी में सब बातें सही नहीं है तो वो उसको नेशनल एक्जेक्टिव की बैठेक में उठाते वहां कहते हैं कि पार्टी के अंदर personality cult हो रहा है, पार्टी में donation को लेकर सब कुछ सही नहीं है, लेकिन इस तरीके से मीडिया में बयान देना, इस तरीके से मीडिया के अंदर जाके कुछ भी कहना, उससे पार्टी की छवी को खराब होती है, हमारे तमाम जो volunteers हैं, हमारे जो समर्थक हैं, वो उनके अंदर एक मायूसी सी फैलती कि आखे पार्टी में हो क्या रहा है, तो मुझे थोड़ा सी थोड़ा अपसोस हुआ जिस तरीके से मीडिया में जाके उन्होंने इंटर्व्यूस दिये हैं, और जिस तरीके से मीडिया पार्टी पर डिपड़ी की है, क आश्टे कारक्यार्णी की बैठक में ये मुद्दा उठाना चाहिए था ना कि मीडिया के सामने, वहीं आम आदनी पार्टी की फूट जो सामने आई है, उसमें ट्वीट जो आशीश खेतान का है, वो भी इस वक्त हवा का काम कर रहा है, उन्हें कहा है कि आम आदनी को आशीश खेतान लगा रहे है, प्रशान भूशर, शान्ती भूशर और उनकी बेटी शालनी भूशर पर आपको एक परिवार्ट की पार्टी बनाना चाहते हैं ये तीनों पंकज जैन हमाई समवाता, इस वक्त हमाई साथ जुड़ गए है फोन लाइन पर, पंकज जाहिर तोर पर इस वक्त आम आदमी पार्टी की कलह सबके सामने है, दो खेमे में बच चुकी है ये पार्टी, कल यानि की चार मार्श को राश्ट्रिकार कार्णी की बैठक होने व अरविंद केजरिवाल ने भी ये टूइक कर दिया है कि वो सिफ दिल्ली पर ध्यान देना चाहते हैं, आचीन शीज खेतान जो है उन्होंने भी ये कह दिया है कि परशांद भूशन ने जो कुछ भी कहा वो गलत था, तो अब पहले से जो बात चली आ रही थी कि परशांद अरविंद की मीटिंग होगी चार तारिक को करीब दो बज़े की लगभग आत्वाज ये शुरू हो जाएगी मीटिंग और उसके बाद ये सैसला किया जाएगा कि किस तरह से जो तमाम काम हुए हैं पार्टी के अंदर गलत जो सवाल खड़े किये थे इन दोनों ही नेताव उनको किस तरह से आगे लेकर जाना है हो सकता है नई जिन्मेदारियों के बहाने इनको पी एसी से बाहर कर दिया जाए